गैस सिलेंडर हुआ सस्ता, जनता हुई खुश। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम अपने इस आर्टिकल में आपको बताएंगे कि पहले से बहुत कम राशि में आपको गैस सिलेंडर प्राप्त होने वाला है। इस बात की जानकारी शायद अभी तक आप लोगों को नहीं है, लेकिन हम अपने इस आर्टिकल में इस बात की पूरी जानकारी आपको प्रदान करेंगे। इसके लिए आप हमारे चैनल को फॉलो जरूर करिएगा। जिस प्रकार हम सभी लोग मोदी के अंतिम बजट से नई उम्मीदें जोड़े बैठे थे, उससे अब हमें राहत मिल गई है। पेट्रोलियम कंपनी की अगर बात की जाए तो उसकी तरफ से भी लोगों को काफी राहत मिली है। इंडियन ऑयल कंपनी के मुताबिक अब सब्सिडी वाले एलपीजी सिलेंडर की कीमत पर पाँच दशमलव नौ एक रुपये प्रति सिलेंडर की कमी और गैस सब्सिडी वाले सिलेंडर की कीमत पर एक सौ बीस दशमलव पाँच शून्य प्रति सिलेंडर कम कर दी गई है। पहले पटना में सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर की कीमत सात सौ तिरासी रुपए हुआ करती थी। अब उस गैस सिलेंडर की कीमत में तैंतीस रुपए की कमी करके सात सौ पचास रुपए कर दिया है। नॉन डोमेस्टिक गैस सिलेंडर की कीमत पहले एक हजार तीन सौ अट्ठासी रुपए थी, जो कि 19 किलो का हुआ करता था, लेकिन अब इस सिलेंडर की कीमत चौंतालीस रुपए घटा के एक हजार तीन सौ चौंतालीस की कर दी है। इसके बारे में तो आपको पता ही होगा कि ग्राहक को गैस सब्सिडी वाले सिलेंडर ही खरीदना पड़ता है, बाकी के पैसे उसके अकाउंट में पहुंच जाते हैं और सरकार प्रत्येक ग्राहक को वर्ष में सिर्फ 12 सिलेंडर की सब्सिडी देती है। फिलहाल तो 1 जनवरी 2019 से मोदी सरकार ने पूरे देश भर में एलपीजी के दाम कम किए थे। इसी वजह से की खबर सुनने में आ रही है गैस सिलेंडर के पैसे कम हो जाएंगे। एक महीने में सिलेंडर के दाम दूसरी बार घटाए गए हैं। सिलेंडर के दाम में कमी पिछली बार 1 दिसंबर को की गई थी, तब एलपीजी सिलेंडर की कीमत छह दशमलव पाँच दो रुपये तथा गैस सब्सिडी वाले सिलेंडर की कीमत एक सौ तैंतीस रुपये प्रति सिलेंडर कम की गई थी। एलपीजी सिलेंडर में की गई इन कटौतियों के बाद अब एलपीजी सिलेंडर की कीमत राजधानी दिल्ली में चार सौ चौरानवे दशमलव नौ चार हो गई है, जो कि चौदह दशमलव दो केजी का होगा। इसकी की पुरानी कीमत पाँच सौ दशमलव नौ शून्य रुपये थी। वहीं चौदह दशमलव दो किलोग्राम का गैर सब्सिडी एलपीजी सिलेंडर दिल्ली में छह सौ नवासी रुपये में मिलेगा। इसकी पुरानी कीमत आठ सौ नौ दशमलव पाँच शून्य रुपये थी।